आदित्य क्लासेस एग्जाम गुरु चैनल में आप सबका स्वागत है। पहला क्वेश्चन है, राष्ट्रीय एवं अंतर्राष्ट्रीय प्रमुख घटनाओं और मुद्दों संबंधित कौन सा कथन गलत? चार ऑप्शन में आपको बताना होगा कौन सा ऑप्शन गलत है। पहला है, मध्य प्रदेश के होशंगाबाद रेलवे स्टेशन का नाम बदलकर नर्मदापुरम कर दिया गया है। दूसरा ऑप्शन है, 6 फरवरी 2023 को सीरिया और तुर्की देशों की सीमा पर 7.8 तीव्रता के भूकंप से हजारों लोगों की मृत्यु हुई। तीसरा ऑप्शन है, अमृत पैक्स 2023 नाम से नई दिल्ली में आयोजित पुस्तक प्रदर्शनी है। अंतर्राष्ट्रीय, चौथा ऑप्शन है, अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर तुर्की सीरिया भूकंप के बाद भारत सरकार ने राहत सामग्री ऑपरेशन दोस्त के नाम से भेजी। इन चारों में से कौन सा कथन आपको गलत लग रहा है? तो आंसर हो जाएगा तीसरा, क्योंकि अमृत पैक्स 2023 नाम से नई दिल्ली में आयोजित राष्ट्रीय डाक प्रदर्शनी है, पुस्तक प्रदर्शनी नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रमुख व्यक्तित्व संबंधित कौन सा जोड़ा गलत है? चार ऑप्शन में पहला है कि परमेश्वर अय्यर वर्तमान नीति आयोग के सीईओ, दूसरा मोहम्मद शहाबुद्दीन चुप्पू बांग्लादेश के राष्ट्रपति, तीसरा बालकृष्ण जोशी वास्तुकला के क्षेत्र में पद्म विभूषण और चौथा है कपिल कपूर साहित्य व शिक्षा के क्षेत्र में पद्म भूषण 2023 से सम्मानित। तो इसमें से बताना है कौन सा जोड़ा गलत है। आंसर होगा पहला, क्योंकि वर्तमान में नीति आयोग के सीईओ बी वी आर सुब्रमण्यम बने हैं। ठीक है, परमेश्वर अय्यर नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन, खेल समाचार, फीफा विश्व कप से संबंधित कौन सा कथन गलत है? चार ऑप्शन, पहला है फीफा विश्व कप 2022 की विजेता अर्जेंटीना टीम जिसके कप्तान लियोनेल मेसी थे। दूसरा ऑप्शन है फीफा विश्व कप 2022 में golden ball award Lionel Messi को मिला। तीसरा है विश्व कप 2022 में गोल्डन बूट अवार्ड विजेता किलियन एम्बाप्पे फ्रांस को मिला। चौथा ऑप्शन है फीफा विश्व कप की स्थापना 1930 में हुआ, अब तक सबसे अधिक बार विश्व कप अर्जेंटीना ने जीता है। तो इन चारों में से बताना है कौन सा गलत है। तो आंसर हो जाएगा चौथा, क्योंकि फीफा विश्व कप की स्थापना तो 1930 में हुआ, लेकिन अब तक सबसे अधिक बार ब्राजील ने जीता विश्व कप। याद रखिएगा, फीफा विश्व कप ब्राजील ने जीता, अर्जेंटीना ने नहीं जीता। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में बदले गए राज्य और राज्यपाल से संबंधित कौन सा जोड़ा गलत है? चार ऑप्शन, पहला हिमाचल प्रदेश शिव प्रताप शुक्ल, दूसरा मेघालय मंगू भाई पटेल, तीसरा सिक्किम लक्ष्मण प्रसाद आचार्य, चौथा मणिपुर अनुसुईया उइके। इस चारों में से बताना है कौन सा जोड़ा गलत है। तो गलत जोड़ा है दूसरा मेघालय के फागू चौहान है, याद रखिएगा। मंगू भाई पटेल तो मध्य प्रदेश के हैं, इसलिए दूसरा ऑप्शन क्या होगा, ये गलत होगा जोड़ा। नेक्स्ट क्वेश्चन, विज्ञान के क्षेत्र में नवीनतम शोध संबंधित अंतरिक्ष में गतिविधियों की निगरानी के लिए किस राज्य में भारत की प्रथम वेधशाला स्थापित है? चार ऑप्शन, पहला उत्तराखंड में, दूसरा कर्नाटक में, तीसरा हिमाचल प्रदेश में और चौथा आंध्र प्रदेश में। तो आंसर होगा पहला उत्तराखंड में। कर्नाटक में क्या है? कर्नाटक के बेंगलुरु में इसरो का मुख्यालय है। हिमाचल प्रदेश में आप जानते होंगे सबसे पहले प्लास्टिक बंद हुआ पूरे भारत में। अगर प्लास्टिक कहीं बंद हुआ सबसे पहले कहाँ बंद हुआ? हिमाचल प्रदेश में। और आंध्र प्रदेश में क्या है, विशाखापट्टनम जो है, जो इनको जो है ये नया रा, राजनीतिक राजधानी बनाया है अमरावती को छोड़ के, ठीक है। अमरावती तो है ही है, साथ में विशाखापट्टनम को भी ये बनाया है जो है नया राजनीतिक राजधानी। नेक्स्ट क्वेश्चन, कौन सा जोड़ा गलत है? पवन ऊर्जा, पहला ऑप्शन में पवन ऊर्जा पंछी और चमगादड़ों के लिए खतरनाक, दूसरा तापीय ऊर्जा ग्रीन हाउस गैसों का उत्सर्जन, तीसरा जल विद्युत ऊर्जा नदियों किनारे वनस्पतियों की का क्षय, और चौथा कार्बन मोनोऑक्साइड फेफड़े संबंधित रोग। तो चारों में से कौन सा गलत है? आंसर होगा चौथा कार्बन मोनोऑक्साइड। इससे फेफड़े संबंधित रोग नहीं, इससे ये क्या करता है, ये दम घुटने वाला है, यानी हीमोग्लोबिन में ऑक्सीजन, जो हीमोग्लोबिन ऑक्सीजन को ढोने का काम करता है, परिवहन का कार्य करता है, उसको ये धीमा कर देता है, धीरे धीरे व्यक्ति की आगे चल के मृत्यु हो सकती है, इसीलिए इसे दम घोटू गैस के नाम से भी जाना जाता है। जैसे आप जानते होंगे जाड़े के दिनों में बंद कमरों में कुछ लोग अंगीठी जला के सो जाते हैं और अक्सर न्यूज़ साल दो साल पे आता है, सुबह जो है उसमें कई लोग मृत पाए जाते हैं, ठीक है। तो ये क्या करता है कि धीरे धीरे दम को घोटता है। कार्बन मोनोऑक्साइड गैस सबसे खतरनाक गैस होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, कौन सा जोड़ा गलत है? चार ऑप्शन, पहला पर्यावरण संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ बहत्तर, वन संरक्षण अधिनियम 1980, हाथी परियोजना 1992 और राष्ट्रीय जैव विविधता संस्थान 2003। इसमें से बताना है कौन सा जोड़ा गलत है। आंसर हो जाएगा पहला, याद रखिएगा पर्यावरण संरक्षण अधिनियम 1986 में आया था और 1972 में क्या था, वन जीव संरक्षण अधिनियम आया था। इसलिए आंसर क्या हो जाएगा, पहला, ये आपका गलत है, ठीक है, सही कर लीजिएगा। आपसे हम प्रश्न पूछे कि राष्ट्रीय जैव विविधता संस्थान का मुख्यालय भारत में कहाँ है, तो कमेंट बॉक्स में आंसर दीजिए। मैं पिछले क्लास में बता चुका हूँ कि राष्ट्रीय जैव विविधता संस्थान का मुख्यालय कहाँ है।
नेक्स्ट क्वेश्चन, वर्तमान में पर्यटन मंत्री हैं। चार ऑप्शन, पहला जी किशन रेड्डी, दूसरा भूपेंद्र यादव, तीसरा नरेंद्र सिंह तोमर, चौथा सर्बानंद सोनोवाल। तो बताइए क्या आंसर होगा? आंसर होगा पहला जी किशन रेड्डी। भूपेंद्र यादव पर्यावरण मंत्री हैं, नरेंद्र सिंह तोमर कृषि मंत्री हैं और सर्बानंद सोनोवाल जो है आयुष मंत्री या योगा मंत्री हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, रियो प्लस ट्वेंटी सम्मेलन में किसको सर्वाधिक महत्व दिया गया? पहला ग्रीन सूचकांक को, दूसरा स्वच्छ विकास तंत्र को, तीसरा हरित जलवायु निधि को, चौथा ग्रीन इकोनॉमी को। तो आंसर हो जाएगा ग्रीन इकोनॉमी को अधिक महत्व दिया गया। रियो प्लस ट्वेंटी सम्मेलन कब हुआ? तो 20 जून 2012 को ब्राजील में रियो डी जेनेरियो में हुआ और इसका सतत विकास पर संयुक्त राष्ट्र का सम्मेलन था, इस जो है 2012 में हुआ, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से ओजोन परत की इकाई है। चार ऑप्शन, पहला रोंटजन, दूसरा डेसिबल, तीसरा डॉप्सन और चौथा ए क्यू आई। तो ओजोन परत की इकाई जो है आंसर हो जाएगा तीसरा डॉप्सन। याद रखिएगा ओजोन परत की मापने की इकाई डॉप्सन। बाकी तीन ऑप्शन में देख लीजिएगा, रोंटजन किसकी इकाई है? तो रोंटजन जो है ये डब्ल्यू रोंटजन को सबसे पहले 1901 में नोबेल पुरस्कार दिया गया, ठीक है। डेसिबल ध्वनि की इकाई है, ए क्यू आई ये हवा की शुद्धता जांच जांचा जाता है इससे। नेक्स्ट क्वेश्चन, सारनाथ स्तंभ पर कुल कितने पशुओं की आकृतियां हैं? चार ऑप्शन, पहला चार, दूसरा ऑप्शन बत्तीस, तीसरा ऑप्शन आठ, चौथा ऑप्शन सोलह। आंसर हो जाएगा पहला चार। सारनाथ स्तंभ पर कुल जो है चार पशुओं की आकृतियां हैं, जिसमें हाथी, घोड़ा, सिंह, सांड ये होगा, आप याद रखिएगा। अब बत्तीस क्या है? बत्तीस मानव के स्वस्थ मनुष्य में कितने दांत होते हैं? बत्तीस होते हैं। आठ क्या है? भारतीय भारतीय वैदिक सनातन में आठ प्रकार के विवाहों का वर्णन है। सोलह क्या है? सोलह संस्कार होता है। उपनयन संस्कार या जनेऊ संस्कार चौथे नंबर पे है, ग्यारहवें नंबर पे है, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत ने गोवा को पुर्तगालियों के कब्जे से कब मुक्त कराया? चार ऑप्शन, पहला उन्नीस सौ अंठानवे में, दूसरा उन्नीस सौ इकसठ में, तीसरा उन्नीस सौ चौवन में और चौथा उन्नीस सौ सैंतालीस में। तो आंसर होगा दूसरा उन्नीस सौ इकसठ में। एक प्रश्न और आता है कि सबसे पहले भारत में कौन आया? तो आने का क्रम था पुर्तगाल, डच, अंग्रेज, फ्रांसीसी और डेनमार्क, ये क्रम से आए थे। तो इसमें प्रश्न ये आता है कि सबसे पहले कौन आया था? तो पुर्तगाली आए थे, चौदह सौ अंठानवे में वास्को डी गामा आया था। और सबसे लास्ट में कौन गया था? तभी पुर्तगाली ही गए थे, उन्नीस सौ इकसठ से गए थे, गोवा दमन द्वीप से लोग गए थे, ठीक है। आ, उसके बाद आप जानते होंगे कि वास्को डी गामा भारत में कितनी बार आया और किस लिए आया, व्यापार किसका करता था, अगर जानते हो तो कमेंट बॉक्स में बताइए। नेक्स्ट क्वेश्चन, गांधी इरविन समझौता हुआ। चार ऑप्शन, पहला 1930 में, दूसरा 1935 में, तीसरा 1931 में, चौथा 1932 में। तो गांधी इरविन समझौता आंसर हो जाएगा तीसरा 1931 में हुआ। 1930 में क्या हुआ? प्रथम गोल में सम्मेलन हुआ, याद रखिएगा। 1935 में क्या हुआ? भारत परिषद अधिनियम आया और 1932 में पूना समझौता हुआ। नेक्स्ट क्वेश्चन, सूर्य से सातवां ग्रह कौन सा है? सूर्य से सातवां ग्रह कौन सा है ये आपको बताना है। चार ऑप्शन में पहला अरुण, दूसरा शनि, तीसरा मंगल, चौथा बृहस्पति। तो सूर्य से सातवां ग्रह में आंसर होगा पहला अरुण। क्रम आपको मालूम होगा, सबसे पहले सूर्य के करीब कौन सा है? बुध है, शुक्र है, पृथ्वी है, मंगल है, बृहस्पति है, शनि है, अरुण है, वरुण है। तो वही पूछ रहा है सातवां कौन सा हो जाएगा? अरुण। पहला आंसर सही होगा, ठीक है। और आप जानते होंगे बुध और शुक्र के पास उपग्रह नहीं होता है। शनि का उपग्रह का नाम क्या है? टाइटन नाम है। इसे गैसों का गोला कहा जाता है। मंगल का जो है सबसे छोटा उपग्रह डिमोस है। एक और उपग्रह इसका फीमोस है, लेकिन डिमोस सबसे छोटा है। बृहस्पति का सबसे, बृहस्पति ग्रह सबसे भारी और सबसे विशाल उपग्रह वाला है। सबसे बड़ा उपग्रह बृहस्पति का कौन सा है? गैनीमेड है। नेक्स्ट क्वेश्चन, तीस्ता नदी जल विवाद किस, किनके बीच में है? चार ऑप्शन, पहला भारत और नेपाल, दूसरा भारत एवं बांग्लादेश, तीसरा भारत एवं म्यांमार और चौथा नेपाल एवं बांग्लादेश। तो तीस्ता नदी जल विवाद भारत एवं बांग्लादेश के बीच में है। और भारत और नेपाल के बीच में क्या होगा? यानी इसका आंसर हो जाएगा दूसरा, तीस्ता नदी विवाद का आंसर है दूसरा, भारत और बांग्लादेश के बीच में। भारत और नेपाल के बीच में कौन सा विवाद है? तो काला पानी जल विवाद है, याद रखिएगा। काला पानी जल विवाद ये पिथौरागढ़ जो है, पिथौरागढ़ में है, वहाँ भारत और नेपाल के बीच में ये पड़ता है। तो 35 किलोमीटर के एरिया को लेकर जो है भारत और नेपाल के बीच में टेंशन है उसको लेकर, ठीक है। तो और अंडमान निकोबार में आप जानते होंगे सेलूर जेल में काले पानी की सजा दी जाती थी, वो अलग मैटर है, ठीक है। और ये काला पानी जल विवाद पिथौरागढ़, याद रखिएगा, उत्तराखंड में।
अनुभवी टीम द्वारा uphesc का टेस्ट सीरीज शुरू किया गया है जीके जीएस पेपर के लिए, जो सिक्स यूनिट वाइज है, जिसके अभ्यास से आप अपने जीके जीएस के कॉन्सेप्ट को क्लियर करके अपने लक्ष्य को आसानी से प्राप्त कर सकते हैं। अगर आप इस टेस्ट सीरीज को लेते हैं तो आपको फ्री में मिलेगा सभी यूनिट के मॉडल पेपर, सौ से अधिक हैं।
और सभी यूनिट के पीडीएफ नोट्स हिंदी और इंग्लिश में 50 plus grouping test, 20 plus unit wise test, 58 plus PDF five test और 2014 से 21 तक साल्वर्ड पेपर है। इसके लिए आपको नई जानकारी के लिए टेलीग्राम ग्रुप पर आप जुड़ सकते हैं।
टेलीग्राम लिंक है आदित्य क्लासेस एग्जाम गुरु। निःशुल्क सभी वीडियो एवं परीक्षा संबंधी जानकारी के लिए जुड़े टेलीग्राम ग्रुप से या अपने मोबाइल से स्कैन करके।
नेक्स्ट क्वेश्चन, कौन सा अनुच्छेद राज्य में संवैधानिक तंत्र की विफलता के प्रावधान को परिभाषित करता है? चार ऑप्शन, पहला अनुच्छेद तीन सौ बावन, दूसरा अनुच्छेद तीन सौ छप्पन, तीसरा अनुच्छेद 360 और चौथा अनुच्छेद तीन सौ इक्यावन। तो आंसर होगा दूसरा अनुच्छेद तीन सौ छप्पन। ठीक है, अनुच्छेद तीन सौ छप्पन कब लगता है? जब संवैधानिक तंत्र विफल हो जाए तब जो है अनुच्छेद तीन सौ छप्पन यानी इसी को राष्ट्रपति शासन कहा जाता है। अधिकतम तीन वर्ष के लिए लग सकता है, एक बार में ये कम से कम छः माह ही लगेगा, फिर ये बढ़ता रहता है। और सबसे कम अगर कहीं लगा तो उड़ीसा में लगा, याद रखिएगा। प्रथम बार ये सिर्फ पंजाब में पेप्सू में लगा था, सबसे अधिक बार उत्तर प्रदेश में लगा था। तीन सौ बावन के विषय में आप जानते होंगे राष्ट्रीय आपात, युद्ध और बाहरी आक्रमण के स्थिति में यह लगता है। अगर ये तीन सौ बावन लग जाए आर्टिकल तो लोकसभा का कार्यकाल एक साल के लिए बढ़ जाएगा, यानी पाँच साल से छः साल हो जाएगा। और तीन सौ बावन यदि लग जाए तो सभी मूल अधिकार सस्पेंड हो जाते हैं, केवल अनुच्छेद बीस इक्कीस को छोड़कर, आर्टिकल बीस इक्कीस को छोड़कर सभी मूल अधिकार सस्पेंड हो जाते हैं। अनु आर्टिकल 360 तीसरा ऑप्शन देख रहे होंगे, ये वित्तीय आपात है, एक बार भी नहीं लगा, अगर लग जाए तो राष्ट्रपति को छोड़कर सबके वेतन से, सरकारी कर्मचारी के वेतन से कटौती हो जाती है। और लास्ट में देख रहे होंगे अनुच्छेद तीन सौ इक्यावन, तो ये हिंदी भाषा के विकास के निर्देश इसमें दिए गए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, नीति आयोग क्या है? चार ऑप्शन, पहला एक संवैधानिक निकाय है, दूसरा संसद द्वारा पारित कानून के अंतर्गत गठित है, तीसरा कार्यकारी आदेश द्वारा गठित है, चौथा एक अध्यादेश द्वारा स्थापित है। तो नीति आयोग क्या है? तीसरा आंसर होगा कार्यकारी आदेश द्वारा गठित है। ठीक है, इसकी घोषणा कब हुआ था? 15 अगस्त 2014 को लाल किले से प्रधानमंत्री जी ने घोषणा किया था। और कब भारत में बना लागू हुआ? 1 जनवरी 2015 को नीति आयोग लागू हुआ। तो चलिए अब कमेंट बॉक्स में बताना है नीति आयोग के अध्यक्ष कौन है, नीति आयोग के उपाध्यक्ष कौन है और नीति आयोग के सीईओ कौन है। तीनों को आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। ठीक है, अक्सर एक प्रश्न आपके एग्जाम में देखा जाता है, और संवैधानिक निकाय कौन सा है? तो संवैधानिक निकाय जब शब्द आएगा तो समझ जाइएगा जो संविधान में है वो संवैधानिक निकाय कह रहा है, और जो संविधान में बाद है वो असंवैधानिक निकाय है। ठीक है, ऐसे समझ लीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से सर्वाधिक जनसंख्या घनत्व वाला द्वीप कौन सा है? चार ऑप्शन, पहला जावा, दूसरा बोर्निया, तीसरा ग्रीनलैंड, चौथा माजुली द्वीप। तो सर्वाधिक जनसंख्या वाला द्वीप याद रखिएगा, आंसर होगा जावा।
ठीक है, और आप जानते होंगे इंडोनेशिया, इंडोनेशिया की राजधानी जकार्ता है, याद रखिएगा। जकार्ता थी पहले, तो जकार्ता किस द्वीप पे था? जावा द्वीप पे। अब इंडोनेशिया की राजधानी नुसंतारा हो चुकी है, जो बोर्निया द्वीप पे है। याद रखिएगा, एशिया का सबसे बड़ा द्वीप बोर्निया द्वीप है, नु जो जिस जहाँ पे नुसंतारा है। कॉन्सेप्ट समझ में आ रहा है आपको? इंडोनेशिया की राजधानी पहले क्या थी? जकार्ता। किस द्वीप पे? जावा पे। अब इंडोनेशिया की राजधानी क्या है? नुसंतारा। और किस द्वीप पे है? बोर्निया द्वीप पर। एशिया का सबसे बड़ा द्वीप है, याद रखिएगा। और इंडोनेशिया को द्वीपों का देश कहा जाता है। बताया जाता है तेरह हजार लगभग द्वीप हैं। द्वीपों का देश, द्वीपों का माला अगर कोई पूछे तो इंडोनेशिया लगाइएगा। और ज्वालामुखी की माला, ज्वालामुखी का देश कोई पूछे तो आइसलैंड लगाइएगा। ग्रीनलैंड आप देख रहे होंगे विश्व का सबसे बड़ा द्वीप है, याद रखिएगा ग्रीनलैंड। अब बोर्निया अभी जो दूसरे नंबर पे है वो एशिया का सबसे बड़ा द्वीप है। और माजुली द्वीप असम के ब्रह्मपुत्र नदी के बीच में एक माजुली द्वीप जिला है, भारत का पहला और आखिरी द्वीप जिला है। यानी ब्रह्मपुत्र नदी के चार, ब्रह्मपुत्र नदी चारों ओर और होके आगे बढ़ जाती है और बीच में ये जिला है माजुली, इसे माजुली द्वीप जिला कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, कौन सा शहर बागों का नगर के नाम से प्रसिद्ध है? चार ऑप्शन, पहला रामपुर, दूसरा वाराणसी, तीसरा लखनऊ, चौथा मुरादाबाद। तो आंसर हो जाएगा तीसरा लखनऊ। लखनऊ को बागों का शहर, सिटी ऑफ गार्डन के नाम से जाना जाता है, ठीक है। और वाराणसी को मंदिरों का शहर के नाम से जाना जाता है। रामपुर जो ऑप्शन देख रहे होंगे इसे नवाबों के शहर के नाम से जाना जाता है। मुरादाबाद को पीतल नगरी हस्तशिल्प के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, एशिया की सबसे बड़ी इमली मंडी कहाँ है? चार ऑप्शन, पहला नेपानगर, दूसरा जगदलपुर, तीसरा नांदेड़ और चौथा जमशेदपुर। तो याद रखिएगा एशिया की सबसे बड़ी इमली मंडी जगदलपुर में है, ये बिहार में पड़ता है। नेपानगर में क्या है? आज़ादी अखबारी कागज जो है उद्योग जो है, अखबारी कागज उद्योग सबसे अधिक कहाँ है? नेपानगर में, ठीक है। और नांदेड़ में क्या है? तो गुरु गोविंद सिंह की मृत्यु नांदेड़ में हुआ था। जमशेदपुर में टाटा नगरी, स्टील नगरी के नाम से जमशेदपुर को कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत के वाणिज्यिक बैंकों की प्रमुख सेवा सुधार हेतु बनी कमेटी जानी जाती है। चार ऑप्शन में पहला गोपुरिया समिति, दूसरा नरसिंहम समिति, तीसरा रंगराजन समिति, चौथा ढोलकिया समिति। तो आंसर होगा पहला गोपुरिया समिति भारत के वाणिज्यिक बैंकों की ग्राहक सेवा सुधार हेतु कमेटी के रूप में जानी जाती है। बाकी तीन कमेटी के विषय में आप जानते ही होंगे। दूसरा है नरसिंहन समिति बैंकिंग सुधार के लिए, तीसरा है रंगराजन समिति, और इसका जो है स्थापना हुआ था 2000 में, इसने रिपोर्ट दिया 2001 में, और ये एनएसओ को बनाए बनाए जाए, इन्होंने अपना उसका सुझाव दिया था। 2006 से प्रभावी हो गया। ढोलकिया समिति के विषय में जानते होंगे, जीडीपी को आधार वर्ष 2016-20 बनाने के इन्होंने सिफारिश किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, एमएलए का पूर्ण रूप क्या है? चार ऑप्शन, पहला मैनेजमेंट लैंग्वेज अथॉरिटी, दूसरा मेन स्ट्रीम लैंग्वेज एसोसिएशन, तीसरा मॉडर्न लैंग्वेज एडेप्टेशन, चौथा मॉडर्न लैंग्वेज एसोसिएशन। तो आंसर हो जाएगा चौथा modern language association. Next question, निम्न में से कौन डिजिटल कंप्यूटर के कार्यात्मक घटक नहीं है? चार ऑप्शन, पहला मेमोरी, दूसरा प्रिंटर, तीसरा इनपुट व आउटपुट डिवाइस, चौथा सीपीयू। आंसर हो जाएगा दूसरा प्रिंटर। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन शिक्षण के विमर्श स्तर की विशेषताएं हैं? चार ऑप्शन, पहला विद्यार्थी को कड़े अनुशासन में रखा जाए, दूसरा विद्यार्थी को रटने पर जोर दिया जाए, तीसरा विद्यार्थी को समस्या समाधान की योग्यता का विकास किया जाए, चौथा विद्यार्थी को सूचना को समझने द्वारा सिखाया जाए। तो आंसर हो जाएगा ये आपका तीसरा कि विद्यार्थी को समस्या समाधान की योग्यता का विकास किया जाए यह शिक्षण के विमर्श स्तर की विशेषता है। Next question, social networking website Facebook के खोजकर्ता हैं। चार ऑप्शन दिया है, आपको बताना है। पहला ऑप्शन है मार्क जुकरबर्ग, दूसरा बिल गेट्स, तीसरा मार्टिन कूपर और चौथा जावेद करीम और जो है चार हवे स्टीव चेन। इस चारों में से बताना है कौन सा होगा। तो फेसबुक के खोजकर्ता का आंसर होगा पहला मार्क जुकरबर्ग जो है फेसबुक के खोजकर्ता है। बिल गेट्स कौन है? तो माइक्रोसॉफ्ट कंपनी की स्थापना किए थे। मार्टिन कूपर कौन है? ये प्रथम मोबाइल यानी फोन के आविष्कारक हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, शिक्षण विधियों का ज्ञान होना क्यों आवश्यक है? चार ऑप्शन, पहला शिक्षण की प्रभावशीलता के लिए, दूसरा शिक्षण कार्य की शीघ्रता के लिए, तीसरा शिक्षण कार्य की सुगमता के लिए, चौथा उपरोक्त सभी। आंसर हो जाएगा उपरोक्त सभी। नेक्स्ट क्वेश्चन, अनुसंधान का मूल उद्देश्य है। चार ऑप्शन, पहला ज्ञान के सारांश के लिए, दूसरा सरकारी नौकरी के लिए, तीसरा डिग्री के लिए, चौथा नए शिक्षा नए ज्ञान की उत्पत्ति के लिए। तो आंसर हो जाएगा चौथा नए ज्ञान की उत्पत्ति के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन, शिक्षण कार्य के अंतर्गत डिसलेक्सिया का अर्थ है। चार ऑप्शन, पहला छात्र को गणित की समस्या, दूसरा छात्र को मौखिक बताने की समस्या, तीसरा छात्र को पठन पाठन में परेशानी, चौथा छात्र को लिखने में परेशानी।
तो आंसर होगा छात्र को पठन पाठन में परेशानी डिसलेक्सिया कहलाता है, यानी बालक के रेटिना पर प्रतिबिंब कभी आगे पड़ता है कभी पीछे पड़ता है। अर्थात कह सकते हैं कि हेडिंग, सब हेडिंग और अन्य विभिन्न आकारों के अक्षरों को वो नहीं ठीक से पढ़ पाता, लेकिन एक आकार के अक्षरों को वो पढ़ पाता है। तारे ज़मीन पे फिल्म में इसको दिखाया गया था। पहला ऑप्शन देख रहे होंगे गणित को समझने की डिस्कैलकुलिया होता है, मौखिक न बताने की अफेजिया या डिफेजिया होता है, और जो है लिखने में परेशानी डिस्ग्राफिया के नाम से कहा जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, शोध के दौरान किस परिकल्पना का चयन सर्वोत्तम होता है? चार ऑप्शन, पहला जो अंतिम हो, दूसरा जो अंतरिम हो, तीसरा जो सर्वमान हो, चौथा जो निश्चित हो। तो आंसर हो जाएगा दूसरा जो अंतरिम हो। वीडियो अच्छा लग रहे तो आप लाइक जरूर करिए, इसे शेयर करिए और अभी तक जो लोग सब्सक्राइब न किए हों तो सब्सक्राइब भी कर लीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वह शोध जिसमें पुरुष और महिला के बीच सामाजिक असमानता पर जोर दिया जाता है उसे क्या कहते हैं? चार ऑप्शन, पहला नारीवाद शोध, दूसरा क्रियात्मक शोध, तीसरा प्रयोगात्मक शोध, चौथा तुलनात्मक शोध। आंसर हो जाएगा पहला नारीवाद शोध उसे कहा जाता है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।
अनुभवी टीम द्वारा uphesc का टेस्ट सीरीज शुरू किया गया है जीके जीएस पेपर के लिए, जो सिक्स यूनिट वाइज है, जिसके अभ्यास से आप अपने जीके जीएस के कॉन्सेप्ट को क्लियर करके अपने लक्ष्य को आसानी से प्राप्त कर सकते हैं। अगर आप इस टेस्ट सीरीज को लेते हैं तो आपको फ्री में मिलेगा सभी यूनिट के मॉडल पेपर सौ से अधिक हैं और सभी यूनिट के पीडीएफ नोट्स हिंदी और इंग्लिश में 50 plus grouping test, 20 plus unit wise test, 58 plus PDF five test और 2014 से 21 तक साल्वर्ड पेपर है। इसके लिए आपको नई जानकारी के लिए टेलीग्राम ग्रुप पर आप जुड़ सकते हैं।
टेलीग्राम लिंक है आदित्य क्लासेस एग्जाम गुरु। निःशुल्क सभी वीडियो एवं परीक्षा संबंधी जानकारी के लिए जुड़े टेलीग्राम ग्रुप से या अपने मोबाइल से स्कैन करके।